तो Current affairs के अगले टॉपिक के अंतर्गत बहुत ही महत्वपूर्ण आपकी न्यूज़ है, बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है और ये खबर है आपकी यूनेस्को और अमेरिका को जोड़ करके। आप सभी को पता हो, एक मैं थोड़ा सा आपको एक टाइमलाइन भी बताऊंगा कि अमेरिका समय समय पर यूनेस्को का सदस्य बनता रहा है और समय समय पर यूनेस्को की सदस्यता स्वतः खुद ही छोड़ता रहा है। और ऐसे में एक बार फिर से अमेरिका ने, ट्रंप प्रशासन ने, इससे पहले जब ट्रंप की सरकार थी तो अमेरिका ने यूनेस्को की सदस्यता को छोड़ दिया था। अब फिर से अमेरिका यूनेस्को की सदस्यता को फिर से ज्वाइन कर रहा है, अगेन फिर से उसने निर्णय लिया है। एक देखो, संप्रभु देश होने के नाते जितने भी अंतर्राष्ट्रीय बड़े-बड़े संगठन हैं, चाहे वो यूनाइटेड नेशन से जुड़े हुए हों या फिर कोई भी हमने ट्रीटी की हो या तो कोई हम किसी बड़े संगठन में हो, कोई द्विपक्षीय बहुपक्षीय कोई संधि हो, तो एक संप्रभु देश के नाते कोई भी देश उसमें सम्मिलित हो सकता है, उससे अलग हो सकता है, दोनों चीजें हो सकती हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए यूनाइटेड नेशन की एक संस्था यूनेस्को, यूनेस्को का फुल फॉर्म देख लीजिए, United Nation Educational Scientific Cultural Organisation. ठीक है, आप सभी जानते हैं कि विश्व की संस्कृति को संरक्षित करने के उद्देश्य से ये संस्था काम करती है। आपको मैं यहाँ पे बता देता हूं कि संयुक्त राज्य अमेरिका ने यूनेस्को से अपने आप को अलग कर लिया था। ठीक है, एक मैं थोड़ा सा यहाँ पे एक एक चीज करके बताता हूं। देखो यूनेस्को के बारे में पहले एक मिनट जान जाते हैं। यूनेस्को की स्थापना कब हुई थी? 16 नवंबर 1945 को। 16 नवंबर 1945 को, 1945 को, ठीक है, यूनेस्को की स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ है? पेरिस में। पेरिस फ्रांस की राजधानी आप सभी जानते हैं, यहाँ पर इसका मुख्यालय है। और इसमें यदि हम सदस्य देशों की बात करें तो वर्तमान में टोटल एक सौ चौरानवे सदस्य देश और 12 एसोसिएट सदस्य हैं इसमें। ठीक है, 194 देश कंट्री जो है इसकी इस समय मेंबर के तौर पे हम देख सकते हैं यूनेस्को के। अब मैं आपको थोड़ा सा एक टाइमलाइन बताता हूं, एक बहुत ही अच्छा नहीं कहेंगे, बहुत ही सकारात्मक नहीं करेंगे, बहुत ही पॉजिटिव नहीं कहेंगे। अमेरिका के साथ यूनेस्को का बहुत तनावपूर्ण इतिहास रहा है। देखिए 1945 में जब यूनेस्को की स्थापना हुई थी तब अमेरिका यूनेस्को में शामिल था, मतलब उसके फाउंडर मेंबर्स में से एक था। लेकिन उन्नीस सौ चौरासी को अमेरिका यूनेस्को से बाहर हो गया। ठीक है, अब उन्नीस सौ चौरासी में जब यूनेस्को से बाहर हुआ, उसके बाद 2003 में राष्ट्रपति जॉर्ज बुश की सरकार आई और जॉर्ज बुश के समय फिर से यूनेस्को में सम्मिलित हो गया। तो देखिए पहली बार उन्नीस सौ चौरासी में अलग हुआ था, ध्यान रखिएगा। फिर 2003 में फिर से राष्ट्रपति जॉर्ज बुश के समय इस संगठन का सदस्य बन गया। 2011 में आपको पता होगा फिलिस्तीन एक देश है और इजराइल और फिलिस्तीन के बहुत जो है विवाद रहता है। मिडिल ईस्ट का देश है, मिडिल ईस्ट में भूमध्य सागर से सीमा साझा करता है। आप खूब नाम सुनते होंगे, इजराइल के साथ जो है लंबे विवाद चल रहे हैं फिलिस्तीन के, उसमें गाजा पट्टी वाला क्षेत्र है, है ना, और वहां पे कई सारे ऐसे संगठन हैं जो संगठन जो है इजराइल विरोधी कार्य भी कर रहे हैं वहां पे। तो फिलिस्तीन को 2011 में यूनेस्को में शामिल होने के, शामिल करने की बात की गई, ठीक है, और यूनेस्को में उसको सम्मिलित भी किया गया। चूंकि देखिए फिलिस्तीन को लेकर के अमेरिका हमेशा इजराइल के पक्ष में रहता है और फिलिस्तीन को एक राष्ट्र के तौर पर स्वीकारने पर हमेशा आपत्ति दर्ज करता है, तो ऐसे में अमेरिका ने विरोध करना चालू किया। सबसे पहले तो यूनेस्को की फंडिंग बंद कर दी। और आपको सही बताऊं तो अमेरिका यूनेस्को पे बहुत पैसा खर्च करता है, है ना, जितनी भी यूनेस्को की फंडिंग है उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा अमेरिका से आता है। तो 2011 की बात बता रहा हूं, 2011 में फिलिस्तीन के यूनेस्को में शामिल होने के विरोध के कारण से अमेरिका ने क्या किया, आपका ध्यान से समझिएगा, अमेरिका जो है यहां से वापस हो गया और उसने जो है यूनेस्को की फंडिंग भी बंद कर दी, ठीक है। इसके बाद 2013 में अमेरिका ने इस संगठन से अपने मतदान के अधिकार को खो दिया, क्योंकि एटलीस्ट लंबे टाइम पीरियड से फंडिंग भी नहीं कर रहा था, लगातार विरोध कर रहा था। तो 2013 में इसकी जो मतदान करने की इसकी जो पावर थी वो खत्म हो गई। यूनेस्को में एक राइट होता है, वोटिंग राइट, ठीक है। 2017 में ट्रंप साहब आए। आपको पता है ट्रंप ने बहुत अजीबोगरीब निर्णय लिए थे, उनमें से एक निर्णय यह भी था कि भैया अब हम यूनेस्को के सदस्य नहीं रहेंगे। तो यूनेस्को से सदस्यता खत्म करने का निर्णय 2017 में लिया गया, जो कि 2019 में लागू हुआ और अमेरिका पूरे तरीके से यूनेस्को से बाहर हो गया। बताइए, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। 2019 में बाहर हो गया, मतलब यूनेस्को का हिस्सा नहीं था। लेकिन वर्तमान में देखो, डिप्लोमेसी बहुत बुरी चीज होती है, राजनीति बहुत बुरी चीज होती है। वर्तमान में देखिए यूनेस्को में चूंकि अमेरिका बाहर था तो चीन का प्रभाव बढ़ रहा था लगातार, ठीक है। दूसरा, विश्व की सांस्कृतिक विरासत का संरक्षण, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। दूसरा, अमेरिका अपने आप को ग्लोबल लीडर के तौर पे फिर से जो है स्टैब्लिश करना चाहता है, अपने आप को फिर से वही महत्व बताना चाहता है। और यूनेस्को के पास लगभग अमेरिका का 600 मिलियन डॉलर से ज्यादा पैसा वहां पे पड़ा हुआ है फंड में, जो अमेरिका ने मदद कर रखी है। तो चूंकि इतनी बड़ी रकम है, दूसरा चीन का प्रभाव है, वैश्विक संस्कृति को, विरासत को संरक्षित करने की बात है, वैश्विक नेतृत्व प्रदान करने की बात है, तो ऐसे में आपको पता होगा कि अमेरिका क्या करेगा। अमेरिका को मिनटों लगेंगे और चंद मिनटों में अमेरिका ने अगेन अभी राष्ट्रपति जो बाइडन साहब ने जून 2023 में बाइडन प्रशासन ने निर्णय लिया कि हम यूनेस्को का हिस्सा बनने जा रहे हैं। तो फाइनली जुलाई 2023 से यूनेस्को का हिस्सा बन चुका है अमेरिका। ये कि थोड़ा सा एक हिस्ट्री है, टाइमलाइन है जो मुझे आप लोगों को बतानी थी। तो जो न्यूज है पूरी की पूरी अमेरिका और यूनेस्को की, वो मैं ये बता रहा हूं कि अमेरिका यूनेस्को का पुनः हिस्सा बन चुका है। यदि ये क्वेश्चन पूछा जाए कि हाल ही में कौन हटा था, तो 2019 में ये पूरी तरीके से हट गया था, 2023 में इसने अगेन रीज्वाइन कर लिया। क्या दिक्कत है, बहुत सिंपल सा माजरा है। बताओ इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है किसी को? भाई देखो, नोटिफिकेशन क्लास का नहीं आता है तो चैनल को आपको प्रॉपर सब्सक्राइब करके रखना होगा, बेल आइकॉन आप लोगों को करना पड़ेगा। मैं समझ सकता हूं नोटिफिकेशन किसी किसी की क्लास में नहीं आता होगा, दो चार बार जब क्लास आप रेगुलर करोगे तो नोटिफिकेशन आने लग जाएगा। नोटिफिकेशन भेजना ये यूट्यूब की जिम्मेदारी है, आप लोगों की जिम्मेदारी बस इतनी होनी चाहिए कि आप लोग समय से क्लास में आ जाइए। क्लास तो होती ही है। बताइए टॉपिक समझ में आया क्या? टॉपिक समझ में आया सभी को? क्या नहीं समझ में आया पूजा सेन जी? बेटा पढ़ाई करिए, इतनी सारी बातें बताई, इसमें तीन बातें ही समझने वाली हैं कि अमेरिका यूनेस्को से हट गया था, अब अमेरिका यूनेस्को में फिर से जुड़ गया, 2019 में हटा था, 23 में जुड़ गया। इतनी बात समझने में क्या दिक्कत है? ठीक है, यूनेस्को एक संगठन है यूनाइटेड नेशन का, इतनी बात नहीं समझ पाएंगे क्या भाई आप लोग? इतनी बड़ी बात बता दी क्या मैंने? अब पुरानी कहानी क्या पढ़ाई, पुरानी कहानी आज की थोड़ा ना है कि उन्नीस सौ चौरासी में हटा था, 2003 में फिर से जुड़ गया, फिर 2011 में फिलिस्तीन का मामला आ गया, फिर हट गया, है ना। 13 से जो है फंडिंग बंद कर दी, इसके बाद 2017 में ट्रंप ने निर्णय लिया, 2019 में वापस हट गया, 2023 में फिर जुड़ गया। तो ये हटना जुड़ना हटना जुड़ना, कोई बात नहीं। निखिल प्रीत जी आगे से ध्यान रखिएगा, एक बार चेक कर लीजिए आप, एक बार अगेन चेक कर लीजिए आप अपना। हमेशा सारे बच्चों को एक चीज ध्यान रखना है, सब्सक्राइब कर रखा है प्रॉपर आपने, यदि सब्सक्राइब कर रखा हो तो बेल आइकॉन जरूर आपने ऑन कर रखा हो, निश्चित तौर पे नोटिफिकेशन आना चाहिए आपको। नहीं आ रहा तो फिर आप सभी लोग एक दूसरे की हेल्प करिए। क्लास का लिंक टेलीग्राम में आ जाता है, टेलीग्राम से जरूर जुड़ के रखिएगा, ठीक है, टेलीग्राम से जरूर जुड़ के रहिएगा। चलिए अगला देखो, एक बहुत बड़ा हादसा हुआ है। ये हादसा हुआ है नेपाल के साथ। नेपाल में आप सभी ने देखा होगा कि बीते जुलाई के महीने में 11 जुलाई के आसपास एक हादसा हुआ था और उस हादसे में हेलीकॉप्टर हादसा था, काफ़ी लोग मरे थे इसमें, काफ़ी लोग ख़त्म हुए थे। तो देखिए 11 जुलाई को एक हादसा हुआ नेपाल में, हेलीकॉप्टर हादसा। हेलीकॉप्टर हादसा बोलते हैं, हेलीकॉप्टर दुर्घटना बोलते हैं। तो एक तो डेट याद रखिएगा, 11 जुलाई को हादसा हुआ था। देखिए नेपाल में एक जो है आपकी एक एक तरीके से आ, मनांग एयर, ठीक है, मनांग एयर एक संस्था है, मैं नाम लिख देता हूं, मनांग एयर। ये संस्था है जो कि नेपाल में जितना भी एवी, एविएशन होता है, खासकर हेलीकॉप्टर को लेकर के, वो सारा कुछ यही रेगुलेट करती है, इसी के द्वारा ये पूरा कार्य किया जाता है। तो 11 जुलाई को मनांग एयर के द्वारा संचालित एक हेलीकॉप्टर, जिसमें से टोटल छह लोग सवार थे, पायलट भी था, टोटल छह लोग थे और पायलट भी था इसमें, ठीक है, छह लोग सवार थे। माउंट एवरेस्ट के पास ये नेपाल में दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है आपका, ये माउंट एवरेस्ट के पास ये एक हादसा होता है, ठीक है। इसमें टोटल छह लोग थे, जिसमें पांच मैक्सिकन नागरिक थे, मैक्सिको के लोग थे। आपको पता है नेपाल में लोग खूब जाते हैं क्योंकि वहां पर माउंट एवरेस्ट का बेस कैंप भी है और बहुत सारी पर्वत चोटियां हैं। तो मेन माउंट एवरेस्ट जो है ना, वहाँ पे एक अट्रैक्शन का केंद्र बना हुआ है, लोग जाते हैं, विश्व की सबसे ऊंची चोटी है, तो लोग एक तो उसको चढ़ने के लिए जाते हैं, देखने के लिए जाते हैं, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ा जो है मामला हुआ था आपका। और मनांग एयर हेलीकॉप्टर नाइन एन करके नाम था हेलीकॉप्टर का, वो हेलीकॉप्टर आपका दुर्घटनाग्रस्त हुआ था। तो पांच विदेशी पर्यटक इसमें क्या हो गए थे आपके, तो ये रफली आपको बस याद रखना है, पांच विदेशी पर्यटक जो है ये इन ये माउंट एवरेस्ट की सैर में गए थे और फाइनली ये आपका हेलीकॉप्टर 12000 से अधिक की ऊंचाई पर उड़ रहा था। हेलीकॉप्टर का मलबा वहीं पर एक जगह है लामपुरा, है ना, लामपुरा में एक चिहान डंडा करके जगह है, चिहान डंडा के पास जो है पूरा का पूरा मलबा गिर जाता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, नेपाल में एक हादसा होता है, बड़ा हादसा, हेलीकॉप्टर हादसा, काफ़ी चर्चा में था क्योंकि इसमें विदेशी नागरिक काफ़ी सारे मरते हैं। एक बार और बता दे रहा हूँ, मनांग एयर प्राइवेट लिमिटेड एक कंपनी है ये, और यही एयर वहाँ पे जितने भी हेलीकॉप्टर होती है संचालित करती है, उन्नीस सौ संतानवे से काम कर रही है। तो मनांग एयर उद्योग के लिए गति जितना भी काम होता है सारा के सारा करती है। नेपाल में वाणिज्यिक हवाई परिवहन हेलीकॉप्टरों के संचालन का विस्तार करता है। मनांग एयर के पास वर्तमान में ए एस थ्री तीन सौ पचास बी थ्री श्रृंखला के हेलीकॉप्टरों की कई सारी इकाइयों का बेड़ा है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। क्लियर है, स्पष्ट है? चलिए दो तीन देखिए स्थिति हुई थी। एक और नेपाल में आपको पता होगा पोखरा के पास जो है यति एयरलाइन का एक यात्री विमान पूरा का पूरा जो एरोप्लेन था वो भी आपका इसी साल 2015 2023 में 2023 में 15 जनवरी 2023 को यति एयरलाइंस है एक आपकी, उसका यात्री विमान भी क्रैश हो गया था, शायद आपको याद हो, बहत्तर लोगों की मृत्यु हुई थी। तो एक यात्री विमान आपका क्रैश हुआ था नेपाल में ही, अभी हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ है। तो ये थोड़ा सा नेपाल में स्थितियां वहाँ पे एक समस्या ये भी है ना, क्योंकि एक तो इतनी हाइट पीक की होती है, दूसरा क्या होता है कि पूरा मौसम भी बदलता रहता है और कहीं ना कहीं पे समस्याएं तो होती हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अगला जो है Current affairs है, ये नेपाल का हादसा का एक रफली आपको जो जरूरी थी चीजें वो मैंने आपको यहाँ पर बता दी। अगला Current affairs है डब्ल्यू आर ई सी 2023। अब आप कहेंगे सर ये क्या है? आमतौर पे देखो इस तरीके की न्यूज़ें दिमाग से निकल जाती हैं, लेकिन मैं आपको कोई भी न्यूज़ ऐसी नहीं होगी जो छोड़ूंगा। यह है विश्व रिन्यूएबल एनर्जी कांग्रेस, ठीक है, वर्ल्ड रिन्यूएबल एनर्जी कांग्रेस, ये इस बार की आपकी हुई है, ये 22वें नंबर की है, ठीक है। पहली बात तो ये 22वीं है विश्व रिन्यूएबल एनर्जी कांग्रेस, ठीक है। ये 16 से 20 जुलाई 2023 को हुई है। कहां पे हुई है? कुआलालंपुर में हुई है, ठीक है। कुआलालंपुर कहाँ की राजधानी है? मलेशिया की राजधानी है। तो कुआलालंपुर में 1620 जुलाई को मलेशिया में आपका विश्व renewable energy congress, world renewable energy congress 2023 का आयोजन हुआ था। इस किसके द्वारा किया गया? Solar energy research institute सेरी के द्वारा किया गया। Solar energy research institute SERI के द्वारा किया गया, ठीक है। और ये आपका विश्व के जितने भी देश हैं सारे के सारे इसमें सम्मिलित हुए थे कि कैसे हम नवीकरणीय ऊर्जा रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर के आपस में काम कर सके। चलें आगे बढ़ें, नेक्स्ट। चलिए अब एक चीज शायद मुझे नहीं लगता आप लोग जानते हो। अब मैं यहां पे एक टर्म्स लिख रहा हूं, ए वेव। ए वेव क्या है आप लोगों को मुश्किल है कि आप लोग जानते भी हो, आज चलो बताता हूं। एक संस्था ए वेव, अब ए वेव क्या है ध्यान से समझिएगा। ए वेव जितने भी विश्व भर में जितनी भी चुनाव प्रबंधन संस्थाएं होती हैं, इलेक्शन मैनेजमेंट बॉडी होती हैं, उन सभी का एक समूह है। जैसे भारत में चुनाव प्रबंधन निकाय की बात करें तो निर्वाचन आयोग है कि नहीं है, आप बताइए। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है लेकिन ये चुनाव कराती है। पूरे भारत भर में चुनाव कराने का काम किसका रहता है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का, ठीक है, रहता है कि नहीं रहता है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया करती है। तो इन्हीं का एक ये क्या है, संगठन है आपका, इनका क्या है, ये संगठन है। इस संगठन का नाम क्या है? ए वेब। पहली बात तो ये ध्यान लीजिए, आप लोग शायद आज तक ए वेब के बारे में जान नहीं पाए हो। तो ए वेब की भी हर साल बैठक होती है। 2023 में भी इसकी बैठक हुई और ये ग्यारहवीं बैठक थी आपकी ए वेब की, ठीक है। ए वेब क्या है? दुनिया भर में जितने भी मतलब विश्व के जितने भी देश हैं सब जगहों पे चुनाव प्रबंधन निकाय जो होता है उसका एक संगठन है, उसका एक समूह है। तो इसमें टोटल जो है 119 सदस्य देश जुड़े हुए हैं। ए वेब में अभी 119 देश हैं। अभी जो है जुलाई 2023 में इसका आयोजन हुआ था। कहाँ हुआ? कार्टाजेना में। कार्टाजेना कहाँ पड़ता है? कोलंबिया में। कार्टाजेना एक जगह का नाम है कार्टाजेना, यहाँ पे आयोजित हुआ था। ये पड़ता है कोलंबिया। कोलंबिया है दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में, ठीक है, आप सभी जानते हो। तो भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार इस बैठक में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व करने के लिए पहुंचे थे, ठीक है। हमारे जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है राजीव कुमार जी इस बैठक में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व उन्होंने किया था। बताइए कोई दिक्कत हो? एक नई जानकारी आपको मिली ए वेब के बारे में, सभी लोग ए वेब समझ गए। ए वेब क्या है, ठीक है। ए वेब क्या है आपकी एक संस्था है विश्व भर के चुनाव प्रबंधन निकायों के, इलेक्शन मैनेजमेंट बॉडी की को लेकर के ए वेब की बात है। तो आमतौर पे देखो इस तरीके के टर्म्स UPSC में आ जाते हैं कि भाई ए वेब के बारे में बताइए आप लोग, ठीक है। अब आपको रफली यदि नहीं पता होगा तो आपको लगेगा कि ये कोई फिजिक्स में वेव के बारे में पूछ रहे हैं क्या, तो ये फिजिक्स नहीं भैया, Current affairs है। आगे चलते हैं नेक्स्ट। ये देखो association of world election bodies, ठीक है, इसी को ए वेब बोलते हैं, election association of A web, ठीक है, इसका फुल फॉर्म है association of world election bodies, A web, ठीक है। चुनावी प्रबंधन निकायों का सबसे बड़ा वैश्विक संगठन है और चुनावी लोकतंत्र के प्रसार को गति प्रदान करने में काम कर रहा है, ठीक है। तो स्थापना 2013 में की गई थी इसकी, ए वेब की कब की गई थी? 2013 में। और इसका जो है अभी जो थी ग्यारहवीं बैठक थी, ठीक है। टोटल ये कौन सी बैठक थी? ग्यारहवीं बैठक थी। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई। एक देश है जो सबको परेशान किए, हमें भी परेशान किए। एक ही देश है जो हमें सबको परेशान किए, सभी देश नहीं परेशान किए, एक देश है सब परेशान है इससे, ये है चीन। चीन अपने पड़ोसी देशों को तो और परेशान करता है, जैसे भारत को परेशान कर रहा है ना, वैसे ही ये अपने पड़ोसी देशों को परेशान कर रहा है। यहाँ पे देखिए एक देश है फिलीपींस, यहाँ पे द्वीप हैं बहुत सारे, जैसे कि ऊपर देखिए जापानीज, जापान, ये ताइवान है, <coughs> यहाँ पे ताइवान है और यहाँ पे फिलीपींस है, यहाँ पे देखिए वियतनाम है। ये क्या है भाई फिर? ये चीन है, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक समुद्र, एक बॉडी है, वाटर बॉडी है, ये देख रहे हैं ना, एक वाटर बॉडी है। इस वाटर बॉडी का नाम क्या है? इसका नाम है दक्षिण चीन सागर, इसका नाम है साउथ चाइना सी। आप लोग देख पा रहे हो तो देख पा रहे हैं क्या? चलिए देख पा रहे हैं। इसका नाम क्या है? साउथ चाइना सी, ठीक है। थोड़ा सा इसको दूसरे मानचित्र में दिखाते हैं। यहाँ पे कलरफुल आप देखेंगे बॉडी है, ये चीन है और चीन के आसपास के देश हैं, सारे देश परेशान हैं इससे, ठीक है। अभी हाल फिलहाल में चीन और फिलीपींस के बीच में विवाद बढ़ गया और उसके पीछे का कारण यही रीजन है, साउथ चाइना सी पे ही कोई ना कोई गड़बड़ होती है, आपस में एक परेशान हो जाते हैं। 5 जुलाई 2023 को फिलीपींस के द्वारा चीन पर एक आरोप लगाया गया कि फिलीपींस के जो तटरक्षक बल हैं, जो कोस्ट गार्ड को लेकर के वहां पे प्रोटेक्शन कर रहे हैं, या उसके जो जहाज हैं उनके खिलाफ चीन जो है लगातार क्या कर रहा है, उत्पीड़न कर रहा है, बाधा उत्पन्न करने का प्रयास कर रहा है, ठीक है। तो ये जो है फिलीपींस एक छोटा सा देश चीन के ऊपर क्या करता है, आरोप लगाता है, कोई गलत आरोप नहीं है, ठीक है। और कहते हैं कि ये लगातार बढ़ता रहा, इसको लेकर के कई जगहों पर एक जगह पड़ती है सेकंड थॉमस सोल, उसके पास जो है फिलीपींस ने बताया कि जो चीन की नौसेना है, नौसेना और चीनी तटरक्षक बल के जहाज हैं कथित तौर पर फिलीपींस के जो क्षेत्र पर है वहां पर प्रवेश कर रहे हैं। देखो एक चीज बता दूं, चीन तो इतना ज्यादा जबरदस्ती कर रहा है, वो कह रहा है ये पूरा पानी मेरा है, ये पूरा पानी जितना भी है, इसको बोलते हैं नाइन डैश लाइन। उसने क्या कर रखा है, एक नाइन डैश लाइन खींच रखी है, ये देखिए आप, ये आप देख पा रहे हैं, ये पूरा का पूरा कह रहा है सब मेरा है, ऐतिहासिक तौर पे ये पूरा वाटर मेरा है, इसी को नाइन डैश लाइन भी कहते हैं। इस पूरे एरिया को क्लेम किया जाता है। अब इसके अंदर बहुत सारे द्वीप हैं, बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है। तो दक्षिण चीन सागर में बहुत सारा विवाद है, कई सारे कंट्री परेशान है चीन को लेकर के। इसको अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के द्वारा भी निर्णय दिया गया था, चीन उसे मानने के लिए तैयार नहीं है। तो चीन और फिलीपींस के बीच में एक लगातार एक बड़ा विवाद हम देखने को पाते हैं। विष्णुदेव कुमार रखे सर, चाइना को चाइना को वर्ल्ड के ऑल कंट्रीज पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए। चाइना क्यों लगा देना चाहिए? चीन के ऊपर लगा देना चाहिए। आप लोग ये कह रहे हो क्या? इतना आसान होता तो लगा ही देते। आपको शायद पता ना हो कि चीन विश्व की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। अच्छा अर्थव्यवस्था है दूसरी, तो अर्थव्यवस्था भर से क्या होगा? दूसरी कितनी बड़ी है? सबसे बड़ी आबादी वाला देश है। अच्छा आपको लगेगा कि <coughs> आबादी से क्या होगा? विश्व की जितनी भी कंपनियों है ना, विश्व की जितनी भी कंपनियां हैं, सबका जो है वहीं पर प्रोडक्शन होता है।
सारा का सारा हमारे घर में ये ट्यूबलाइट देख रहे हैं ना, ये जो डिजिटल टीवी देख रहे हैं क्या आप पीछे, ये टीवी भी चीन से आई है। बताओ कहाँ जाएंगे प्रतिबंध लगा के। ये लैपटॉप जो देख रहे हैं, जो कैमरा जिससे आप लोग क्लास कर रहे हैं, ये मेरे हाथ में माउस है, ये सब चीन का है। हर सारा का सारा सामान हमारे देश में जितना भी आता है, हमारी अर्थव्यवस्था में अभी चीन हावी है, और केवल हमारी अर्थव्यवस्था भर में हावी रहता तो ठीक है, ये विश्व के सभी अर्थव्यवस्थाओं में हावी हो चुका है, खासकर एक्सपोर्ट को लेकर के। इसने पूरे विश्व अपने आप को एक तरीके से एक्सपोर्ट हब बना दिया है। अब आप इसको बैन कर पाने की स्थिति में हो तो बताएं। चलो यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूं। एक बार क्या हुआ, जैसे सोच आप रख रहे हैं ना, ऐसी सोच रखने वाला एक व्यक्ति पैदा हुआ जिसका नाम है नेपोलियन बोनापार्ट। आप सभी लोगों को एक छोटी सी कहानी विश्व इतिहास की सुनाता हूं। नेपोलियन बोनापार्ट और उस समय फ्रांस में, पता है ना, फ्रांस में क्रांति हुई थी सत्रह सौ नवासी में। सत्रह सौ नवासी में फ्रांस में क्रांति हुई, ठीक है। और उसके बाद वहां पर क्या हुआ, फ्रांस में एक जो है कुलीन तंत्र का जन्म हुआ। मतलब पहले तो राजशाही थी वहां पे, लुई लुई चौदहवें का शासन था, वो शासन कोलैप्स हुआ, बस्तील का किला ढा दिया गया, कुलीन तंत्र, एक सामंतवादी वा, वादी वर्ग का जन्म हुआ। धीरे धीरे उन्हीं में से एक था नेपोलियन बोनापार्ट, और उसने जो है क्या किया, वहां पे अधिनायकवाद का जन्म दिया। अधिनायकवाद लाइक तानाशाही, ठीक है। और बहुत सारे युद्ध किए उस व्यक्ति ने। तो उसको लगा ब्रिटेन के साथ उसकी प्रतिद्वंद्विता थी, फ्रांस की ब्रिटेन के साथ एक लंबी प्रतिद्वंद्विता थी। अब मैं आपको थोड़ा सा बहुत शॉर्ट में समझाना चाहूंगा। तो उसको उस समय आपको पता होगा कि ब्रिटेन में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हो चुका था, औद्योगिक क्रांति हो चुकी थी, है ना। ध्यान से समझिएगा, आपको इससे आइडिया लग जाएगा कि हम चीन पे प्रतिबंध लगा सकते नहीं लगा सकते, विश्व के कोई देश लगा सकते नहीं लगा सकते, ठीक है। और इस समय चीन को छेड़ना ठीक नहीं है क्योंकि रूस गड़बड़ चल रहा है, है ना। विश्व के लिए रूस और यूक्रेन के बीच में युद्ध चल रहा है, एक है देश खराब चल रहा है, दूसरा खराब कर देंगे आप बताओ, ये ठीक नहीं ना। तो यहां पे समस्या क्या है, मैं पूरी समस्या आपको बताता हूं। नेपोलियन बोनापार्ट ने सोचा कि एक काम करते हैं, यदि हमको <clears throat> ब्रिटेन को तबाह करना है तो एक काम करते हैं कि विश्व के जितने भी देश हैं, जैसे लाइक मान लीजिए ब्रिटेन से बहुत सारे देश सामान मंगवाते थे, एक्सपोर्ट हब के तौर पे अपने आप को डेवलप कर चुका था, ठीक है, जो आपका ब्रिटेन था, यूके था। तो फ्रांस यहाँ पर था, इसके जस्ट बगल में यहाँ पे फ्रांस था। डोवर जल संधि से दोनों अलग होते थे। यहाँ पे नेपोलियन बोनापार्ट पड़ा था। अब यहाँ पे कई सारे देश थे आपके, यूरोप के कई सारे देश थे, इधर पुर्तगाल था, स्पेन था, इटली था, ठीक है, प्रसा था, ऐसे करके लिस्ट थी, जर्मनी था, अब इसने क्या किया भाई साहब, नेपोलियन बोनापार्ट ने कहा कि भैया इससे कोई सामान नहीं मंगवाओगे, कोई भी सामान यूके से नहीं आएगा। यदि यूके से युद्ध आएगा तो मेरे से डरना, युद्ध होगा फिर आपस में, युद्ध से परिणाम होगा, जिसकी हिम्मत हो यूके से। इसको बोलते हैं कॉन्टिनेंटल सिस्टम, महाद्वीपीय व्यवस्था। उसने क्या किया, पूरी तरीके से नाकेबंदी कर दी। किसके नाकेबंदी कर दी? ब्रिटेन की, कि भैया कोई भी सामान ब्रिटेन से बाहर नहीं जा सकता है और कोई भी देश मंगवा, जिसकी हिम्मत हो मंगवा के देख ले। अब सोचो, ये एकमात्र देश था जो पूरे विश्व की जरूरतों को पूरा कर रहा था उस समय, क्योंकि यहाँ पे औद्योगिक क्रांति हो रही थी। विश्व कहें या यूरोप कहें, यूरोप की जरूरतों को पूरा कर रहा था। ठीक है, कुछ समय के लिए इसका माल बिकना तो बंद हो गया, क्योंकि अब कोई खरीद नहीं खरीद नहीं सकता है। ये देश भी चूंकि नेपोलियन बोनापार्ट से डरते थे, उसके अधीन थे, उसने इनसे युद्ध लड़ा था, तो उनको लग रहा था कि भैया फ्रांस कह रहा है तो कोई भी इंपोर्ट नहीं करेगा। लेकिन अब हुआ क्या, धीरे धीरे यहाँ की जनता भड़कनी चालू हो गई। एटलीस्ट मैं आपको बताऊं, फ्रांस का बहुत सारा सामान यहां से आता था यूके से। वहां के सेना तक के जितने भी ड्रेसेस होती थी, सेना के हथियार होते थे, वो ज्यादातर आपके यूके से आते थे। अब नेपोलियन बोनापार्ट के पास कोई अल्टरनेटिव सिस्टम नहीं था कि इन सब की जरूरतों को पूरा कर सके बाकी देशों की। अच्छा चलो सबकी छोड़ो, अपनी जरूरतों को पूरा कर सके। अपनी जरूरतों के लिए भी ब्रिटेन पे ही <coughs> पूरी तरीके से क्या है वो निर्भर है। तो ऐसे में इन सभी जगहों पे सिविल वार होने लग गए, मतलब वहां की जनता ही विद्रोह, क्योंकि चीजें महंगी होने लग गई। भाई अमेरिका ब्रिटेन सप्लाई करता था, ब्रिटेन का सप्लाई चेन टूट गया, तो ऐसे में डिमांड तो वैसे ही चल रही है, तो लगातार विरोध होने चालू हो गए। ये सारे देश बेचारे अपने घरों में सिविल वार जैसी स्थिति बन गई। जनता ने विद्रोह कर दिया कि भैया एक काम करो, इतना ज्यादा नेपोलियन से मत डरो, है ना। और अंतोगत्वा कहते हैं कि स्मगलिंग चालू हो गई ब्रिटेन के सामान की, ब्रिटेन के गुड्स की। वो छोड़िए, फ्रांस भी खुद परेशान हो गया आंतरिक तौर पे। सात साल चली है महाद्वीपीय व्यवस्था, सात साल से ज्यादा टाइम लिया इसने। और ऐसे में फ्रांस पूरी तरीके से फ्रांस के खिलाफ कई सारे देश उतरने के लिए तैयार हो गए, क्योंकि या तो देश के अंदर जो हो रहा है आपस में विद्रोह जनता ही कर रही है, उसको झेल लो, या इससे अच्छा है कि एक बार इससे सीधा सीधा भिड़ जाओ इससे। तो सभी ने निर्णय लिया कि भैया नेपोलियन बोनापार्ट के चक्कर में रहेंगे तो हमारे देश की जनता जो है हमें खा जाएगी। और ऐसे में फ्रांस ने भी ब्रेक कर दिया, यहां से माल फिर से मंगाने लग गया, है ना। और ये समझिए यूके का क्या था, यूके के गोदामों में माल सड़ने लग गया क्योंकि कोई खरीदार ही नहीं था। लेकिन कालांतर में कहते हैं इस माल की स्मगलिंग होने लग गई, किसी तरीके से जाने लग गया, है ना।
फ्रांस ने अपनी पूरी नौसेना लगा रखी थी चारों तरफ कि कोई खरीद के दिखाए। लेकिन एटलीस्ट क्या होता है ना, जब आपके पास विकल्प नहीं होते ना, अल्टरनेटिव नहीं होते ना, तब जाके फिर यहां पे भी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन धीरे धीरे फिर स्टार्ट होता है। तो आप समझिए, भारत को यदि विश्व में एक बड़ी पहल बनानी है, चीन का काउंटर करना है, तो हमें पहले क्या करना पड़ेगा, हमें एक विकल्प बनना पड़ेगा पूरे विश्व के लिए। और आप चीन में देखें क्या सस्ता चीजें मिलती हैं, इतनी महंगी चीजें नहीं है, चीन की चीजें बहुत सस्ती हैं, मैन्युफैक्चरिंग हब के तौर पे है, सारी चीजें होंगी। तो इसीलिए भारत को अभी आत्मनिर्भर बनना होगा, अपनी जरूरतों को खुद के लिए तैयार करना होगा। आज विश्व के सबसे बड़ी आबादी वाले देश में आप लोग रह रहे हैं, तो अपनी जरूरतों के साथ साथ हम दूसरों की जरूरतें जब पूरी कर सकें तब जा कर के हम चीन के साथ मुकाबला कर पाएंगे। अभी समय है, इसलिए चीन को जो है अभी रोक पाना अपने आप में इतना आसान नहीं है। चीन एक बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुका है, सही बता रहे हैं, विश्व में दूसरी नंबर की अर्थव्यवस्था है और कई मामलों में तो अमेरिका को क्रॉस कर चुका है, ये भी ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो ऐसे में हम कह सकते हैं बातें अलग होती हैं। एक बड़ी सेना है उसके पास, सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य है वो, परमानेंट काउंसिल में है, ये ध्यान रखिएगा, सिक्योरिटी काउंसिल का परमानेंट मेंबर है, वीटो पावर है उसके पास। ठीक है, इसके बाद फॉरेक्स रिजर्व सबसे ज्यादा है उसके पास, गोल्ड रिजर्व सबसे ज्यादा है उसके पास, एक्सपोर्ट हब के तौर पे है, इतनी बड़ी सेना उसने बना रखी है, इतनी बड़ी जनसंख्या उसके पास है, विश्व के कितने सारे देशों के बंदरगाहों को लीज पे ले चुका है, कितने सारे लेवल पे वो जो है ऋण उपलब्ध करा रहा है, उसने खुद की जो है पूरी की पूरी एशिया और प्रशांत क्षेत्र में एक पूरी की पूरी सिस्टम को डेवलप कर रहा है। तो चीजें सोचनी बहुत आसान हो सकती हैं कि हम, हम दीपावली से लेकर के हमारे कोई भी त्यौहार होते हैं सभी में चाइना के ऊपर तो निर्भर है, है ना। एक कैंडल जलाने से लेकर के जो भी आप देखें कोई भी त्यौहार, यहाँ तक कि जो दीपावली में हमारे देवता होते हैं वो भी चीन से बन के आते हैं। गणेश लक्ष्मी की जो पूजा करते हैं हम लोग, चीन बना रहा है। तो ये जब तक हमारे देश में कुटीर उद्योग के तौर पे नहीं आएगा, लघु उद्योग के तौर पे नहीं आएगा, मध्यम उद्योग के तौर पे नहीं आएगा, हमारा जो एमएसएमई सेक्टर है उस पे जब हम बेहतर काम नहीं करेंगे तब तक हमारा देश सशक्त नहीं बन पाएगा। बच्चों समझ रहे हो ना मेरी बात को? हमें एक आत्मनिर्भर राष्ट्र के तौर पे बनना और उसके दिशा में कोविड के बाद से बहुत तेजी से प्रसार प्रयास हो रहा है, बड़े लेवल पे स्टार्टअप डेवलप हो रहे हैं। अभी फंड चाहिए, पूंजी चाहिए, कैपिटल चाहिए, रिसोर्स चाहिए, अभी हमारे देश के अंदर आंतरिक शांति चाहिए। सबसे पहली जरूरत किसी भी देश के विकास की होती है वो होती है आंतरिक शांति, देश शांत रहे। फिर सरकार की लॉन्ग टर्म पॉलिसीज, ऐसी पॉलिसी बने जो कि बदले ना, समय के साथ बदल जाती है ना पॉलिसी, है ना, तो वो भी ना हो।
तो आने वाला समय भारत का होगा। बिल्कुल आप लोग युवा हैं, आप लोगों के कारण से हमारा देश जो है आने वाले समय पे बुलंदियों को छूने वाला है, ये बिल्कुल होने वाला है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन अभी थोड़ा सा समय है, समय के साथ साथ आप लोग मेहनत करिए, स्टार्टअप करिए और <clears throat> देश के अंदर की चीज़ों को प्रमोट करिए, निश्चित तौर पे हम बेहतर से बेहतर होते जाएंगे। बिल्कुल एमएस एमएसएमई सेक्टर जब तक बेहतर नहीं होगा तब तक कैसे हो पाएगा। और आने वाले समय में देश के प्रशासक हैं आप लोग, तो आप लोग इस तरीके की सोच रखना है बहुत अच्छी बात है। देखिए चीन की अर्थव्यवस्था की ग्रोथ रेट नीचे है, है ना, विकास दर है, अप डाउन होती रहती है, लेकिन चीन की अर्थव्यवस्था नीचे नहीं चली गई, वो तो ग्रोथ रेट है, कभी विकास ज़्यादा होता है कभी विकास कम होता है, लेकिन अर्थव्यवस्था पूरी तरीके से कोलैप्स थोड़ा ना हो गई है ना, कोई पाकिस्तान की कगार पे जाके थोड़ा ना खड़ा हो गया। ठीक है, चलिए जितना Current affairs आपको पढ़ाता जा रहा हूं उसको रिवाइज करना मस्ट है, बस ये इंपॉर्टेंट है। चलिए।